धंबोला में 10 दिवसीय आयुर्वेद चिकित्सा शिविर का हुआ समापन। चौरासी विधायक राजकुमार रोत ने शिविर को श्रेष्ठ चिकित्सा बताई। आप देख रहे हैं डूंगरपुर ख़बर फास्ट न्यूज चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें एवं खबर को लाइक जरूर करें। पी चौरासी बीटीपी विधायक राजकुमार रोत ने आयुर्वेद शल्य चिकित्सा शिविर धंबोला को श्रेष्ठ चिकित्सा बताई। विशिष्ट योजना अंतर्गत आयुर्वेद विभाग से 10 दिवसीय निःशुल्क आयुर्वेद शल्य क्षारसूत्र चिकित्सा राजकीय आयुर्वेद चिकित्सालय धंबोला में समापन कार्यक्रम चौरासी बीटीपी विधायक राजकुमार रोत के मुख्य आतिथ्य में संपन्न हुआ। उपनिदेशक डॉक्टर प्रदीप कुमार उपाध्याय एवं सहायक निदेशक डॉक्टर विजय कुमार जोशी और शिविर प्रभारी डॉक्टर अभय सिंह मालीवाड़ के सान्निध्य सभी अतिथियों का स्वागत कर विधायक राजकुमार रोत ने भगवान धन्वंतरी का दीप प्रज्वलित कर माल्यार्पण कर पूजा अर्चना की। विधायक राजकुमार ने शिविर धंबोला में चल रहे न्यूरो पंचकर्म एवं अग्निकर्म चिकित्सा लाइव निरीक्षण किया और मरीजों से भी वार्तालाप कर फायदा होना बताया। भर्ती मरीजों से पुरुष एवं महिला वार्ड में सभी मरीजों को सेहत के बारे में एवं चिकित्सा इत्यादि के बारे जानकारी ली। अर्श विशेषज्ञ डॉक्टर सुभाष चंद्र भट्ट एवं डॉक्टर सतानंद सिंह ने अर्श भगंदर के इक्यावन मरीजों की क्षारसूत्र पद्धति द्वारा चिकित्सा की, जिनकी जानकारी दी गई। दस दिन में पथरी, संधिवात, उच्च रक्तचाप, मधुमेह, कटिशूल, लकवा, घुटनों के दर्द, स्त्री रोग, चर्म रोग जैसे विविध रोगों से पीड़ित कुल दो हज़ार चार सौ पैंसठ मरीज लाभान्वित हुए, जिसमें आयुर्वेद औषधियां एवं अग्निकर्म तथा न्यूरो पंचकर्म थेरेपी द्वारा लाभान्वित किया गया, जिसमें डॉक्टर शांतिलाल परमार, डॉक्टर ज्योति डामोर एवं डॉक्टर कंचन मीना, कंपाउंडर विमल प्रकाश, दिनेश डैंडोर, रमेश चंद्र फेरा, पारी परमार, भाईचंद डामोर, रामलाल एवं परिचारक जगदीश, राजेंद्र प्रसाद, देवचंद डामोर, लक्ष्मी देवी ने सहयोग दिया। भामाशाह में दिलीप पंड्या, जयेश पंड्या धम्बोला, राकेश पाटीदार खड़िया ने शिविर में सहयोग प्रदान किया। ब्रजमोहन पंड्या अध्यक्ष, विपिन पंड्या, राकेश पाटीदार विशिष्ट अतिथि के रूप में योगदान रहा। राजस्थान आयुर्वेद चिकित्साधिकारी संघ के महासचिव डॉक्टर अभय सिंह मालीवाड़ ने विभागीय आवश्यक मांगों को लेकर विधायक राजकुमार को doctor team doctor Jayant Kumar, doctor Piyush Bunkar, doctor Yashwant Parmar team ने मिलकर ज्ञापन दिया। उपनिदेशक डॉक्टर प्रदीप कुमार उपाध्याय ने शिविर में बहुत कम बजट को लेकर आवश्यक ज्यादा बजट देने और डॉक्टर स्टाफ की कमी की पूर्ति को लेकर प्रस्ताव रखा गया।
दस दिवस विशाल निःशुल्क क्षारसूत्र चिकित्सा पद्धति राजकीय आयुर्वेद चिकित्सालय में कार्यक्रम के समापन हेतु चौरासी विधायक महोदय राजकुमार जी पधारे थे, जिनका साफा द्वारा स्वागत कर इनका स्वागत किया। और साथ में हमारे यहाँ चल रही न्यूरो पंचकर्म थेरापी और अग्निकर्म चिकित्सा की उन्होंने सराहना की और लाइव देखा और पेशेंटों, भर्ती मरीजों को भी उन्होंने हर पेशेंट को बेड पे जाके पूछा, स्थिति से अवगत कराया और शल्य चिकित्सा रूम सारा हमने अवलोकन करवाया। और अंत में विधायक महोदय जी ने कहा कि आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति बहुत ही कारगर है, तो आप इनका लाभ लें।